कि साथियों जोहार कि आज मुझे एड़ी गिराफतार करने आई है कि दिन बर हमसे पुछताज करने के बाद समय बिताने के बाद सुनियों धंग से मुझे गिराफतार करने का उन लोग ने हैसला सुनाया और किस विशय पर ऐसे विशय पर जो चीज़ें मुझे से जुड़ी ही नहीं मुझ पर साड़े आठ एकड़े जमीन का मालिक होने का इनका दावा है और भुयारी जमीन किया जो जमीन कभी बिक्ती ही नहीं और कहीं सबूत नहीं मिला दिल्ली में भी इन लोगों ने छावे मार कर हमारी जो छवी खराब करने की कोशिस की और आज अंतो गत्वा यह सुनेजित तरीके से दिन भर यह योजनाबत तरीके से आये समय काटे और उन लोगों ने अपने योजना के नुसाथ मुझे अरेस्ट करने का निर्णय में सुनाया मैं कोट के निर्णय पर बिलकुल सर्मान्य के साथ उसका समान करता हूं अभी मैं कोट में जा रहा हूं लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मुझे इतना वक्त मिलेगा क्योंकि आपको प आज एक लोगप्रिय सरकार एक आदिवासी अपने ताकत के बल पर जीत कर सरकार बना कर राज की जनता का सेवा कर रहा था। आज लगता है ये वक्त अब मेरे लिए खतम हो रहा है। अब एक नई लड़ाई हमें लड़नी पड़ेंगी ऐसे सामनती विचारों के साथ और ऐसे तंत्रों के साथ जो निर्दोस लोगों को गरीव निरिख आदिवासी दलीद पिचड़ों के उपर जो अत्यचार करते हैं उनको मजबूत भी करेंगे और उनके लिए संगर्स भी करेंगे। आज मुझे संभाता ये लोग अपने कबजे में ले लेंगे। मुझे उसका चिंता नहीं है। सीगु सुरिंका मैं बेटा हूँ। संगर्स हमारे खून में हैं। और संगर्स करेंगे, लड़ेंगे, जीतेंगे। और जिस मनसुबे के साथ आज मुझे अरेस्ट करने का इन लोग ने ने लिया है। और आपको हम बता दें, बड़ा अश्यर की बात है। अभी मैंने जमीन को लेकर उन्होंने मुझे पर आरोप लगाए और मुझे अरेस्ट कर रहे हैं। जहां पर दूर दूर तक मेरा कोई भी नाम कहीं से नहीं, बलकि जो लोग जाली कागच बनाकर और जिनके फरजी सिकायत के अधार पर मुझे आज गिरफ्तार करने का एक सर्यंत्र रजकर ये काम्याब हो रहे हैं। अब मुझे पूरा विष्वास है आज निकर सत्य की विजय होगी, साथियो समय में बहुत कम समय में ये मैं वीडियो बना रहां। एक जो अभी हाल में राजनितिक सर्यंत का सिकार बिहार हुआ है। दूसरे राजमितिक सडेंद का सिकार जार्खन को बनाना चाहते हैं लेकिन आप अस्वस्त रहें हेमन सवरें जार्खन के हर एक वेक्ति के दिल में हैं हर एक नौजवानों के दिल में हर एक बुजुरुगों के दिल में हर एक बच्चों के दिल में रहेगा और जिस तरीके स बुड़े बुजूरके सेवा करते हुए, नोजवानों को रोजार जेते हुए, अपने महिला सर्षित्री करान को लेकर हम ने काम किया, रोजार सिर्जन को लेकर काम किया, वो एक लंबा इतिहास लिखेगा, एक लंबा लकीर के रुक में मैं इसे, आज संभावता ये इस लकीर को और ना खिचने दे मुझे लेकिन आप अस्वस्त रहें सथ की कभी हाद नहीं होती ये मुझे जरूर थोड़ा बिचली तभी करने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन ये बहुत जाला दिन तक चलेगा नहीं लेकिन जब हम अगली लड़ाई के सोचना पड़े धन्यवाद साथियों जोहार और कल सुबह अगबार के माध्यम से टीवी चैनलों के माध्यम से संभावता आप सब लोग को इस बात की खवर होगी कि आज हेमन सुरें गिरफतार हो गया और हमारे जो बिरोधी लोग हैं वो अपने नापाक इरादे पर जो अभी काव्याब हो रहे हैं इस पर अपना फीट ख़पत पाएंगे और मैं जानता हूँ जारकन की दनता काफी समेधन सील है और करमट है और हम अपनी इमान्दारी के साथ अपनी लडाई को जारी रखे गें और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी इस लड़ाई में आपका भी पुरा सहयो मुझे पराप्त होगा धन्यवाद जोहाद